आइए हम पंडित श्रीराम शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक से जानते हैं कि अंकुरित आहार खाने के क्या लाभ हैं। सूखे अनाजों को पानी में भिगोकर अंकुरित किया जा सकता है तथा उन्हें कच्चा या उबालकर खाया जा सकता है। सूखे बीजों में जीवन तत्व बहुत स्वल्प मात्रा में होता है। उन्हें अंकुरित करने पर पोषक तत्व कई गुना बढ़ जाते हैं। अंकुरित अन्नों को स्वादिष्ट एवं रुचिकर भी बनाया जा सकता है। भुना हुआ जीरा एवं हल्का नमक आवश्यकता अनुसार ऊपर से छिड़क देने पर जायकेदार बन जाता है। अनाज एवं दालों को अंकुरित करने पर उनमें सन्निहित प्राकृतिक शक्तियाँ सक्रिय हो उठती हैं और उनकी पोषण क्षमता में अभिवृद्धि करती हैं। इससे विटामिन सी दस गुनी तथा थायमिन, रिबोफ्लेविन और निकोटिनिक एसिड दुगनी हो जाती है। अंकुरण से दालों में कुछ हानिकारक तत्वों का विघटन हो जाता है और साथ ही लौह तत्व अपने रासायनिक यौगिकों से अलग होकर अधिक मात्रा में शरीर को मिलने लगता है। गेहूं का छिलका, जिसे भूसी या चोकर कहा जाता है, आमतौर से उसे छानकर फेंक देते हैं और यह भूल जाते हैं कि उनमें बहुमूल्य जीवन तत्व, विटामिन और खनिज मिनरल भरे होते हैं। एक आदमी के आटे में जितना चोकर निकलता है, उतने में बाजार से खरीदे जाने वाले एक रुपया मूल्य से अधिक के विटामिन और मिनरल होते हैं। यदि चोकर समेत रोटी खाई जाए तो पौष्टिक तत्व खरीदने के लिए औषधि विक्रेताओं का दरवाज़ा खटखटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।